हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Investing Gyan। अगर आप भी चाहते हैं कि मात्र 600-700 रुपये हर महीने जमा करके एक ऐसी राशि आपके पास लास्ट टाइम में आ जाए जिससे कि जो आपकी बाकी की ज़िंदगी है वो आपकी बहुत ही अच्छे तरीके से गुजरे और आप खुशहाली के साथ अपनी जीवन यापन करें, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक ऐसे फंड के बारे में जो कि मात्र कुछ ही सालों में बहुत ही मिनिमम पैसे जमा करके आप बहुत अच्छा Return ले सकते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं पूरी डिटेल। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए जिससे कि आगे आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी आपको मिल जाए। ये जो फंड है ये है डीएसपी का Small Cap Fund. अब इस फंड की क्या खासियत है, क्या है इसमें, पूरी जानकारी देते हैं। ये जो फंड है, ये फंड का अगर हम लोग Return की बात करें तो ऑल टाइम Return देखते हैं तो 22% हर साल देता आ रहा है। ऐसा नहीं कि एक दो सालों में, 5 साल 10 साल हो गए इस फंड को और हर साल आपको 22% Return दे रहा है। पिछले 5 साल की बात करें तो 19% से ज्यादा Return 5 सालों में दिया है हर साल। पिछले 3 साल की अगर बात कर ले तो 37 से 38% Return हर साल मिलता आ रहा है यहाँ पे। पिछले सिर्फ एक साल की बात करें तो 26 से 27% का Return दिया है। और इस Return को देखते हुए लोगों का भरोसा ऐसा है कि इसका अगर आप फंड साइज की बात करें, पैसे कितने जमा हुए उसकी बात करें, आप साफ-साफ देख सकते हैं ग्यारह हजार छह सौ इक्यावन करोड़ रुपए अभी इसमें जमा हो चुके हैं। मतलब कि लोगों का भरोसा इसमें है। अब इसके जो मिनिमम रूल्स एंड रेगुलेशन है उस पर बात करते हैं। अगर आप इसमें पैसे जमा करना चाहते हैं तो आपको मिनिमम 100 रुपये जमा करने पड़ेंगे और अगर आप वन टाइम इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी 100 रुपये से आपका काम हो जाएगा। यानी कि बहुत ही लो अमाउंट से आप इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। चलिए और कुछ चीजें जानते हैं इसके बारे में। अब इसके होल्डिंग्स की बात। होल्डिंग्स मतलब कि आप जो पैसे इसको इस फंड में जमा करेंगे वो पैसे कहाँ कहाँ इन्वेस्ट होंगे जिससे कि आपको भी मुनाफा हो और कंपनी को भी मुनाफा हो। उसके लिए ये क्या करती है कि सबसे ज्यादा इन्वेस्ट करती है सीएंट में, Suprajit engineering, Nilkamal limited, Ratnamani metal tube, Triveni engineering and industry limited. ये टॉप 5 कंपनियां हैं जिसमें सबसे ज्यादा इस फंड के द्वारा इन्वेस्ट किया जाता है। अब चलिए हम लोग Return की बात करते हैं। आपको तो मैंने कह दिया कि बहुत मिनिमम अमाउंट से ये काम होगा, तो हम लोग साढ़े छह सौ रुपये जमा करेंगे हर महीने।
और आपने देखा कि 22 परसेंट Return हर साल मिल रहा है, तो हम लोग 22 परसेंट नहीं 21 पे कैलकुलेट करेंगे। उस अनुसार अगर देखा जाए तो पांच सालों में उनचालीस हजार रुपये आप जमा करेंगे और मिलेगा आपको तीस हजार दो सौ तीस रुपये। टोटल वैल्यू उनहत्तर हजार दो सौ तीस रुपये की होगी। अब इतने से तो काम बनेगा नहीं, हमें और रुकना पड़ेगा। तो चलिए टाइम को थोड़ा बढ़ाते हैं, दस सालों के लिए देखते हैं। दस साल में जमा राशि अठहत्तर हजार, Return एक लाख सत्यासी हजार और टोटल वैल्यू दो लाख पैंसठ हजार की। बट इतने से भी कुछ नहीं होने वाला आज के डेट में, तो हमें और रुकना होगा। पंद्रह सालों में एक लाख सत्रह हजार का इन्वेस्टमेंट, सात लाख तीन हजार का Return, टोटल वैल्यू आठ लाख बीस हजार की होगी। लेकिन हमें लॉन्ग टाइम के लिए सोचना पड़ेगा। दस साल पंद्रह सालों में हमें वो Return नहीं मिलेगा जो हमें चाहिए। करोड़ दो करोड़ रुपए का Return हमें थोड़ा सा रुकना पड़ेगा, उसके लिए और थोड़ा टाइम देते हैं। अगर मान के चलिए बीस सालों की बात करें तो एक लाख छप्पन हजार का इन्वेस्टमेंट बाईस लाख रुपए आपको Return मिल जाएगा और टोटल वैल्यू तेईस लाख की होगी। पांच साल और रुकते हैं, पच्चीस साल में तो एक लाख पंचानवे हजार का इन्वेस्टमेंट छियासठ लाख आपको Return मिलेगा, टोटल वैल्यू अड़सठ लाख चौवालीस हजार की हो सकती है। अब कुछ लोग जिसकी एज पैंतीस साल है, अभी तीस साल से ज्यादा है, तो वो यहाँ पर भी रुक के अपना पैसा निकाल के आगे का जिंदगी अच्छे से गुजार सकते हैं। लेकिन अगर जो यंग है, पच्चीस साल की एज है, तीस साल की, वो चाहते हैं कि पचपन साठ की एज में मुझे अच्छा अमाउंट मिले, तो पांच साल और वेट कर सकते हैं। वहां क्या होगा, अगर पांच साल वेट करते हैं तो दो लाख चौंतीस हजार तो इन्वेस्टमेंट होगा, लेकिन Return मिल जाएगा आपको लगभग दो करोड़ के आसपास, यानी कि एक करोड़ बानवे लाख रुपए Return मिलेगा और टोटल वैल्यू हो जाएगी आपके फंड की एक करोड़ चौरानवे लाख रुपए। ये होती है जो कंपाउंडिंग का पावर है। आप पिछला देखें, मात्र छियासठ लाख पच्चीस सालों में, पांच साल जैसे ही बढ़ा दिया, चार गुना पैसा बढ़ गया, दो करोड़ हो गए। ये होता है कंपाउंड। जो चक्रवृद्धि सुना होगा आपने नाम, चक्रवृद्धि ब्याज, यहां पर भी सेम फंक्शन स्टार्ट होता है कि जो आपका Return है उस पे भी Return मिलता है और बार-बार मिलता है। इस कारण से ये पैसे इतना गुना बढ़ता है जैसे जैसे आप टाइम पीरियड को बढ़ाते हैं। इसीलिए हमेशा जब भी इन्वेस्ट करें तो लॉन्ग टाइम की सोचे, शॉर्ट टर्म में वो मजा नहीं जो आपको लॉन्ग टर्म में मिलेगा। तो ये थी आज की अपडेट। ये फंड आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा और कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दें।